Ticks nineteen ninety three. Ticks movie की शुरुआत होती है और हम एक पुराने कारखाने को देखते हैं। यहाँ पर एक बंद कारखाने में एक जगह केमिकल लीकेज होने की वजह से वो केमिकल एक कुकून पर गिर रहा होता है। इस कारखाने में गांजा के पौधों पर केमिकल गिराया जा रहा था। आगे सीन शिफ्ट होता है और हम ब्रिज के पास एक लड़के टायलर और उसके डैड को देखते हैं। उसके डैड ब्रिज के पास उसे अकेला छोड़ देते हैं। वो ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि टायलर एक ट्रिप के लिए जंगल में जाने वाला था, जिससे टायलर अपने अकेलेपन के डर पर काबू कर ले। फिर हम टायलर के बचपन का सीन दिखाया जाता है, जहां टायलर एक जंगल में एक दिन अपने पेरेंट्स से कहीं गुम हो गया था और इस वजह से वो अकेले रहने में काफी डरता है और यहाँ फिर अकेले होने से उसे डर लगने लगता है। तभी यहाँ एक डैरल नाम का लड़का आता है और टायलर को परेशान करने लगता है। वो उसे जबरन बास्केट खेलने को कहता है। टायलर ऐसा करने से मना करता है, लेकिन वो लड़का अपने डॉग का झांसा देकर उसे खेलने पर मजबूर कर देता है। डैरल टायलर से बार बार बॉल को बास्केट में डालने को कहने लगता है। टायलर उससे परेशान होने लगता है। तभी यहाँ एक वैन आ जाती है जिसमें टायलर के कुछ स्कूल फ्रेंड्स भी होते हैं। यहाँ हम हॉली और चार्ल्स नाम के दो हस्बैंड वाइफ को देखते हैं। इन्होंने इस ट्रिप का इंतजाम किया था। दूसरी तरफ हम उसी कुकून को देखते हैं, उस पर लगातार केमिकल रिएक्शन की वजह से वो अब मूव भी करने लगा था। रास्ते में जाते वक्त उनकी गाड़ी का टायर खराब हो जाता है। सब बच्चे बाहर निकलकर आसपास घूमने लगते हैं। चार्ल्स गाड़ी के टायर को ठीक करने में लग जाता है। फिर वो लोग एक पास ही रेस्टोरेंट में रुकते हैं। डैरल गाड़ी में रखे बैग से सामान निकालने लगता है। इस रेस्टोरेंट में काम करने वाला जेरी चार्ल्स की बेटी मेलिसा को परेशान करने लगता है। तभी यहाँ रेस्टोरेंट का मालिक आता है और जेरी को डांटने लगता है। इसका नाम सर होता है। थोड़ी देर बाद सब गाड़ी में बैठकर ट्रिप की लोकेशन के लिए जाने लगते हैं। दूसरी तरफ देखते हैं कि उसी पुराने कारखाने में आदमी जार्विस को देखते हैं। वह यहाँ लेग होल ट्रैप को सेट कर रहा होता है। तभी उस जगह से एक इंसेक्ट निकलकर जार्विस के चूहे पर अटैक कर देता है। ये इंसेक्ट उन कुकून से ही निकले थे। जार्विस चूहे की आवाज सुनकर उसके पास जाता है तो वो देखता है कि उसका चूहा मर चुका है। जार्विस वहाँ एक कीड़े को देख लेता है और वो कीड़े से डरकर जैसे ही पीछे हटता है तभी उसका पैर उसके बिछाए हुई ट्रैप में फंस जाता है और उसका पैर जख्मी हो जाता है और वो दर्द से तड़पने लगता है। जार्विस देखता है कि कारखाने की छत पर बहुत सारे कुकून हैं। वो कुकून छत से छूटकर उसके ऊपर गिरने लगते हैं। आगे सब लोग अपनी ट्रिप वाली लोकेशन पर पहुंच जाते हैं। टायलर वहां एक कमरे में देखता है कि वहां एक कुकून है। उसे देखकर टायलर वहां पड़े एक तार से उस कुकून को फोड़ने लगता है। हम देखते हैं कि उस कुकून में से लिक्विड बाहर निकल रहा है। तभी यहाँ डेरल आ जाता है और उस लिक्विड पर अपना पैर रख देता है। डेरल और टायलर इसे इग्नोर करके वहां से चले जाते हैं। तभी हम देखते हैं कि जिस लिक्विड पर डेरल ने अपना पैर रखा था दरअसल वो एक इंसेक्ट है जो अब मर गया है, यानी डेरल ने उसे पैर से दबाकर मार दिया है। यहाँ हम घर के अंदर और भी कुकून को देखते हैं। टायलर मेलिसा के साथ जंगल में घूमने चला जाता है। यहाँ हम जंगल में वैसे ही कुकून को देखते हैं। मेलिसा टायलर को बताती है कि उसे ट्रिप पर जाना बिल्कुल पसंद नहीं है और ना ही उसे नेचर से प्यार है। बचपन की तरह टायलर को जंगल में अजीब सी फीलिंग आने लगती है। वो मेलिसा से कैंप पर वापस आने को भी कहता है। फिर वो दोनों वहाँ से जाने लगते हैं। टायलर देखता है कि मेलिसा के पीछे एक कुकून चिपक गया है। टायलर वहाँ पड़ी एक लकड़ी से उसे छुड़ाने लगता है, लेकिन उस कुकून में का कीड़ा मेलिसा को जकड़ लेता है। टायलर मुश्किल से उसे छुटा पाता है। उस कीड़े ने मेलिसा की कमर पर घाव भी कर दिए थे।
फिर वो दोनों जल्दी से वहां से भागकर कैंप पर आ जाते हैं। कैंप पर आकर वो दोनों बाकियों को बताते हैं कि जंगल में अजीब से कीड़े हैं, वो काफी खतरनाक हैं और उन कीड़ों ने मेलिसा पर भी अटैक किया था। उनकी बातों पर कोई यकीन नहीं करता। टायलर चार्ल्स से वापस घर चलने को कहता है, जिस पर चार्ल्स मना कर देता है। यहाँ सर और जेरी भी आ जाते हैं और चार्ल्स से फालतू की बातें करने लगते हैं और कुछ देर बाद वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। दूसरी तरफ देखते हैं कि जार्विस के अंदर अब वो कीड़े घुस गए हैं। अपनी बॉडी के अंदर कीड़ों को देखकर जार्विस परेशान होने लगता है। फिर वो अपने पास रखी गन उठाकर अपने ही पैर में शूट करने लगता है। फायरिंग में उसकी टांग काफी जख्मी हो जाती है। रात में डैरल पेट्रोल से वहां आग लगाने लगता है। चार्ल्स ये देखकर उस आग को बुझा देता है और डैरल पर गुस्सा करने लगता है। चार्ल्स कहता है कि तुम्हारा ऐसा करने से पूरे जंगल में आग लग सकती है। चार्ल्स उन्हें वार्न कर कर वहां से चला जाता है। मेलिसा अपने डैड से हॉली को लेकर नाराज होती हैं क्योंकि हॉली उसकी असली मॉम नहीं होती। चार्ल्स उसे समझाता है और उससे कहता है कि तुम दोनों अच्छे दोस्त बन सकते हो। वो कीड़े डैरल के डॉग पर भी अटैक कर देते हैं और उसे भी मार देते हैं। अपने डॉग की आवाज सुनकर डैरल जल्दी से उसके पास आ जाता है और वो देखता है कि उसके डॉग की मौत हो गई है। वो ये देखकर काफी दुख हो जाता है और रोने लगता है। फिर डैरल वहाँ से अपना सामान बांध कर घर के लिए जाने लगता है। टायलर उसे रोकने की भी कोशिश करता है लेकिन डैरल वहाँ से निकल जाता है। अगले दिन चार्ल्स और शेरिफ को बुलाता है, डॉग की डेड बॉडी को दिखाने लगता है। शेरिफ चार्ल्स से जार्विस के बारे में पूछने लगता है कि क्या तुमने किसी आदमी को देखा है पास वाले कारखाने में, जिस पर चार्ल्स मना कर देता है। कुछ देर बाद शेरिफ वहां से चला जाता है। यहाँ आकर टायलर बताता है कि कल रात डैरल यहाँ से चला गया है, जिसे सुनकर चार्ल्स काफी नाराज होता है। चार्ल्स टायलर को लेकर डॉग की जांच के लिए शहर में चला जाता है। दूसरी तरफ डैरल जंगल के रास्ते को पार कर रहा होता है। डॉक्टर जैसे ही डॉग की डेड बॉडी में एक इंजेक्शन लगाती है, उसकी सुई डॉग में मौजूद कीड़े में लग जाती है। डॉक्टर जैसे ही उस कीड़े को बाहर निकालती है, उसे देखकर वो काफी शॉक होती है। फिर वो कीड़ा डॉक्टर के हाथों से निकलकर कमरे में कहीं छिप जाता है। डॉक्टर के कहने पर चार्ल्स और टायलर दरवाजे को बंद कर देते हैं। कीड़ा अचानक टायलर के सामने आ जाता है और उस पर अटैक करने लगता है। चार्ल्स किसी तरीके से टायलर के मुंह से वो कीड़ा अलग कर देता है। तभी कीड़ा डॉक्टर के पैर के नीचे आकर मारा जाता है। डॉक्टर जब उस कीड़े की जांच करके बताती है तो वो कहती है कि इस कीड़े का नाम टिक है और ये कीड़े किसी केमिकल रिएक्शन की वजह से बने हैं और ये काफी खतरनाक हैं। इधर जब डैरल जंगल पार कर रहा होता है, उस पर भी एक टिक अटैक कर देता है और उसकी बॉडी में घुस जाता है। डैरल उस टिक को अलग करने की भी कोशिश करता है लेकिन नहीं कर पाता। फिर डैरल अपने बैग से चाकू लेकर टिक वाली जगह को काट देता है। डैरल उस टिक को अपनी बॉडी से अलग कर देता है। इन सब में डैरल को काफी दर्द होता है, जिससे वो यहाँ नीचे गिर जाता है और बेहोश हो जाता है। कैंप पर हॉली मेलिसा और कैली को फिश पकड़ने के लिए भेज देती हैं। फिर दोनों फिशिंग करने के लिए चले जाती हैं। जब दोनों पॉन्ड के पास फिश पकड़ रही होती हैं, उनके सामने पानी में अचानक शेरिफ की डेड बॉडी आ जाती है। उसे देखकर दोनों काफी डर जाती हैं और वापस कैंप की तरफ आने लगती हैं। उनके ग्रुप की एक लड़की डीडी अपने दोस्त रोमी के साथ टाइम स्पेंड कर रही होती है। इसी बीच डीडी भागते हुए उसी पुराने कारखाने में आ जाती है। वहां उसे बहुत सारे कुकून भी दिखाई देते हैं। तभी उसके सामने जार्विस आ जाता है और जार्विस को देखकर डीडी काफी डर जाती है क्योंकि जार्विस देखने में अब काफी खराब लग रहा था। जार्विस यहाँ डीडी से खुद को शूट करने को कहता है। तभी जार्विस के अंदर से एक टिक निकलकर डीडी की गर्दन पर अटैक कर देता है। जल्दी से बाहर चली जाती है। ज्यादा ticks बॉडी में जाने से जार्विस की मौके पर मौत हो जाती है। डैरल अब काफी जख्मी होता है और वहां उससे मिलने सर और जेरी आते हैं।
वो दोनों डेरल से पूछते हैं कि क्या तुमने हमारे गांजे की खेती देखी है, यानी उस कारखाने का मालिक और कोई नहीं बल्कि सर है। डेरल को इस बारे में कुछ भी नहीं पता होता, जिस पर डेरल उन्हें मना कर देता है। दोनों उसके साथ बदतमीजी करने लगते हैं। डेरल अपने पास रखे चाकू से जेरी को घायल कर देता है और वहां से भाग जाता है। जेरी और सर भी डेरल के पीछे लग जाते हैं। रास्ते में डेरल भागते हुए गिर जाता है, फिर जेरी पर अटैक करने लगता है। सर अपनी गन से डेरल को शूट करने लगता है, लेकिन उसकी गोली डेरल के बजाय वहां रखी एक फ्यूल केन में लग जाती है और वहां ब्लास्ट हो जाता है। ब्लास्ट होने की वजह से आग जंगल में फैलने लगती है। सर उस पर फिर से शूट करता है और इस बार गोली डेरल को लग जाती है और वो जख्मी हो जाता है। आग फैलने की वजह से सर और जेरी वहां से निकल जाते हैं। फिर हम डीडी को देखते हैं, जिसे रोमी अपने साथ कैंप पर ले जा रहा होता है। फिर डीडी को रोमी की जगह जार्विस का चेहरा दिखने लगता है, जिससे वो काफी डरने लगती है। रास्ते में रोमी और चार्ल्स की गाड़ी मिल जाती है और फिर वो मिलकर डीडी को कैंप पर ले आते हैं। डीडी की कंडीशन देखकर वहां सब परेशान हो जाते हैं और जंगल में भी आग जल्दी से जल्दी फैल रही थी। आग लगने की वजह से Ticks उनकी तरफ आ रहे थे, यानी Ticks ने उस घर को घेर रखा था। यहाँ सर और जेरी आते हैं और इस वक्त Ticks के लपेटे में थे। वो दोनों उनसे हेल्प मांगने लगते हैं। चार्ल्स उन्हें अंदर ले लेता है। फिर सर और जेरी अपने ऊपर चिपके Ticks को छुटकार पैरों से कुचल देते हैं। वो सब गाड़ी में बैठकर यहाँ से जाने का प्लान बनाने लगते हैं। तभी दरवाजे पर डेरल आ जाता है और हेल्प मांगने लगता है। सर दरवाजा खोलने को मना भी करता है, लेकिन टायलर दरवाजे को खोल देता है। डेरल की हालत काफी ज्यादा खराब होती है। उसके पैर पर एक बड़ा टिक चिपका हुआ था। वो टिक उसे काफी दर्द दे रहा था। फिर टायलर एक लाइटर लेकर उस टिक को आग लगा देता है। आग की वजह से वो टिक मारा जाता है। डेरल बता देता है कि उसकी हालत जेरी और सर ने की है। यहाँ पर बहुत जख्मी होने की वजह से डेरल की मौत हो जाती है। सब ये देखकर काफी ज्यादा दुखी होते हैं। सर कहता है कि इसकी हालत Ticks ने की है। टायलर बताता है कि किसी ने डेरल को गोली मारी है। सबको पता चल जाता है कि डेरल की मौत सर और जेरी की वजह से हुई है। सर उनसे गाड़ी की चाबी मांगने लगता है, जिस पर वो मना करने लगते हैं। फिर सर उन पर गन पॉइंट कर लेता है। चार्ल्स जैसे ही उन्हें बचाने के लिए आगे बढ़ता है, सर चार्ल्स की टांग में गोली मार देता है और उसे जख्मी कर देता है। फिर मजबूरी में हॉली को चाबी देनी पड़ती है। सर जेरी को गाड़ी लाने के लिए भेज देता है। जेरी एक मशाल लेकर बाहर जाने लगता है। वो Ticks को मारता हुआ गाड़ी में जा पहुंचता है। गाड़ी में एक टिक जेरी पर अटैक कर देता है और उसे बाइट कर लेता है। टिक के काटने की वजह से जेरी को सर की जगह शेरिफ दिखाई देने लगता है, जिसे उसने ही मारा था। बिना कुछ समझे जेरी सर को मारने के लिए गाड़ी को तेज चलाने लगता है। जेरी तेजी से सर की तरफ जाने लगता है और वो गाड़ी से घर के हिस्से को ही तोड़ देता है। घर टूटने की वजह से Ticks अंदर आने लगते हैं और सब पर अटैक भी करने लगते हैं। सर अभी भी जिंदा था, फिर भी मेलिसा को पकड़ लेता है, लेकिन वहां मौजूद सब लोग उस पर अटैक कर देते हैं और मेलिसा को बचा लेते हैं। रोमी एक चाकू से सर पर अटैक करके उसे जख्मी कर देता है। फिर हम देखते हैं कि डेरल की बॉडी अजीब तरीके से हिलने लगती है। देखते ही देखते Ticks के टेंटिकल उसके अंदर से निकलने लगते हैं और वो टिक इतना बड़ा था कि डेरल की बॉडी को दो हिस्सों में काट कर बाहर निकल जाता है।
फिर वो क्रीचर सा टिक सर पर अटैक कर देता है और उसे खाने लगता है। सब वहां से बचकर जाने लगते हैं। टायलर गाड़ी तक पहुंचने के लिए खिड़की से बाहर कूद जाता है। टायलर पर भी वो बहुत सारे ticks अटैक करने के लिए उसकी तरफ बढ़ने लगते हैं। टायलर अपने पास खड़ी एक झाड़ू में आग लगाकर उन ticks को अपने से दूर करने की कोशिश करता है। टायलर किसी तरीके से गाड़ी के पास पहुंच जाता है। वहां उसे जेरी मरा हुआ दिखता है और उसके ऊपर कुछ ticks भी दिखाई देते हैं। टायलर उन ticks को बचाकर गाड़ी को खिड़की से नीचे ले आता है। तभी उनके पास वो क्रीचर आ जाता है। फिर वो सब जल्दी से गाड़ी में जाने लगते हैं। बाकी सब तो गाड़ी में पहुंच जाते हैं, लेकिन रोमी अभी भी ऊपर ही था। वो क्रीचर रोमी पर अटैक करने लगता है। फिर उसकी मदद के लिए टायलर ऊपर आ जाता है और उस क्रीचर को आग से डराने लगता है। टायलर जलती हुई झाड़ू को उस क्रीचर के मुंह में फंसा देता है। फिर वो दोनों नीचे गाड़ी में आ जाते हैं। इसके बाद वो सभी वहां से बचकर निकल जाते हैं। क्रीचर के मुंह में फैली आग की वजह से वो क्रीचर मारा जाता है। आग की लपटों की वजह से घर के पास रखे फ्यूल टैंक में आग लग जाती है, जिससे वहां एक बड़ा ब्लास्ट होता है। मूवी के आखिर में हम देखते हैं चार्ल्स की गाड़ी एक कबाड़ वाली जगह है। उस गाड़ी में से एक कुकुन नीचे गिरता है, यानी उन ticks का अगला शिकार अब शहर में होगा। इसी के साथ मूवी यहीं पर एंड हो जाती है।